हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रशांत। मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया है turtle trading system. एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट है और unique experiment in history of this business of trading, investment and markets. और uh, uh, मैंने इस वीडियो में उसको पूरी तरह से एक्सप्लेन किया है, उसके रूल्स कैसे थे उस ट्रेडिंग सिस्टम्स के और किस टाइप का वो टोटल एक्सपीरियंस था। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है सेकंड हाफ, जहां पे आपको थोड़ा सा फोकस करना है। That should be your major take away के प्रिंसिपल्स क्या है। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आएगा।
इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं turtle trading मेथड, बट इसके पीछे एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। क्या आपने कभी सोचा है, क्या इस तरह का थॉट आपके दिमाग में आया है कि कि मार्केट में अच्छा trading करने के लिए क्या कोई इनबॉर्न टैलेंट ज़रूरी है? क्या कोई पहले से चीज़ ऐसी होनी चाहिए अपने अंदर कि जिसकी वजह से वो स्किल हो, या ट्रेडर्स क्रिएट भी किए जा सकते हैं, उनको सिखाया जा सकता है? तो ऐसा ही एक आर्ग्यूमेंट हुआ 1983 में दो दोस्तों के बीच। उसमें से एक थे रिचर्ड डेनिस, जो बहुत ही पॉपुलर ट्रेडर थे उस टाइम पे। He was a very successful trader, जो अच्छे साइज के फंड मैनेज करते थे, खुद ट्रेड करते थे। He was known as a commodity trader. लेकिन बेसिकली क्या होता है कि uh, उसका मतलब होता है कि फ्यूचर्स जो ट्रेड करते हैं उस टाइम में उनको कमोडिटी ट्रेडर्स बोलते थे। तो, तो बहुत टाइप्स के फ्यूचर्स उस टाइम ट्रेड होते थे जो uh, ये लोग ट्रेड करते हैं, जैसे कमोडिटीज़ में, फिर एग्री कमोडिटीज़ और करेंसी, बॉन्ड, जैसे बहुत टाइप्स के मार्केट्स। उनके फ्रेंड थे विलियम एकार्ड, तो उनके साथ उनका एक बार आर्ग्यूमेंट हुआ इसी बात पे कि क्या कोई नेचुरल टैलेंट होता है जिससे लोग अच्छा trading करते हैं या नहीं, उनको टीच किया जा सकता है। तो रिचर्ड डेनिस का बोलना था कि उनको डेवलप किया जा सकता है, उन्हें सिखाया जा सकता है। और विलियम एकार्ड का कहना था कि ऐसा नहीं हो सकता है, कुछ चीज़ें सिखाई नहीं जा सकती। तो फिर उन्होंने सोचा कि चलो एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। उन्होंने लिटरली एडवर्टीजमेंट दिया न्यूज़पेपर में कि हम एक ग्रुप ऑफ ट्रेडर्स को अपॉइंट करेंगे, उनको ट्रेन करेंगे हमारा प्रोप्राइटरी सिस्टम, और ना ही सिर्फ इतना, हम उनको कैपिटल भी देंगे ट्रेड करने के लिए। उन्होंने जो हमने सिखाया उसको एग्जीक्यूट करना है। तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और इसमें मार्केट का कोई एक्सपीरियंस होने की ज़रूरत है नहीं। तो ऑब्वियसली ये बहुत ही अट्रैक्टिव अपॉर्चुनिटी था काफ़ी लोगों के लिए। हज़ार से ज़्यादा एप्लीकेशंस आए, उसमें से उन्होंने कुछ 80 ट्रेडर्स फिल्टर किए, फिर उनके इंटरव्यूज़ लिए और 13 लोगों को फाइनलाइज किया जो अलग-अलग बैकग्राउंड से थे। उनको एक क्वेश्चनर दिया था, इंटरव्यू हुआ था, वो प्रोसेस से वो सब निकले।
अब वो जो तेरह लोग थे उनका शिकागो में दो वीक का ट्रेनिंग हुआ, जो रिचर्ड डेनिस और विलियम हेकार्ड ने दोनों ने मिल के लिया और उनको अपने सिस्टम्स सिखाए, ट्रेन किया उनको और उन्हें अकाउंट्स भी दिए ट्रेड करने के लिए। वो जो स्टूडेंट थे, वो जो बैच था, उनको कहते हैं टर्टल्स। एक्चुअली उसके पीछे इस टाइप का स्टोरी है कि रिचर्ड डेनिस ने अपने किसी काम से उस टाइम पे एशिया का टूर किया था, जहाँ पे उन्होंने सिंगापुर में एक फार्म में देखा था, टर्टल फार्म में, कि किस तरह से वो टर्टल्स को ग्रो करते हैं। तो वही थॉट उनके दिमाग में था। उन्होंने सोचा कि इसी तरह से हम ट्रेडर्स को ग्रो करेंगे, इसलिए उन्होंने उस प्रोजेक्ट को नाम दिया turtle trading. तो वो जो उस बैच में ट्रेडर्स थे उनको turtle traders के नाम से जाना जाता है और वो जो सिस्टम था उसको turtle trading system के नाम से जाना जाता है। ये जो turtle trading system है वो काफी ऑब्जेक्टिव है, उसमें का, हर चीज के लिए रूल्स हैं। जैसे आप कौन से मार्केट ट्रेड करोगे, आप एंट्री कैसे करोगे, एग्जिट कैसे करोगे, पोजीशन साइजिंग कैसे होगा, हर चीज का रूल है। और वो लोग हर टाइप के मार्केट्स ट्रेड करते थे, जैसे स्टॉक्स, बॉन्ड्स, कमोडिटीज, करेंसीज और काफी सारे मार्केट्स। लेकिन लिक्विडिटी उनका इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था बिकॉज वो अच्छे साइज में ट्रेड करते थे, उनका सिग्निफिकेंट फंड साइज था। और हर ट्रेडर को उनके जो मार्केट्स थे वो डिवाइड किए थे, डिस्ट्रीब्यूट किए थे। अब आते हैं सिस्टम पे। बेसिकली उसमें दो सिस्टम्स थे, system one and system two. System one ये है कि लॉन्ग करना है, मतलब बाय करना है जब प्राइस 20 डे के हाई के ऊपर चला जाए। लास्ट 20 डे का हाई है, वो हाई प्राइस अगर क्रॉस करे तो बाय करना है। एग्जिट करना है अगर लास्ट 10 डे के लो के नीचे प्राइस चला जाए। और शॉर्ट करना है अगर लास्ट 20 डे के लो के नीचे प्राइस चला जाए, और उसको कवर करना है अगर प्राइस लास्ट 10 डे के हाई के ऊपर चला जाए। क्लियर? सिंपल। तो इस टाइप का इनका एक सिंपल ट्रेंड फॉलोइंग का मेथड था। तो आप जैसे ये चार्ट देखें, जैसे अगर 20 डे का हाई वो क्रॉस करे तो बाय करना है, और 10 डे के नीचे अगर वो चला जाए तो एग्जिट करना है। जब प्राइस 20 डे का हाई क्रॉस करता है और हम बाय करते हैं तो पता है कि 10 डे का लो प्राइस कहाँ है, तो वहाँ स्टॉप लॉस हो गया। और एवरी बार और कैंडल के साथ हो सकता है वो 10 डे का लो जो है वो चेंज हो, तो हम ट्रैक कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली स्टॉप लॉस रख सकते हैं मार्केट में, राइट। तो आप सोचिए अगर आप turtle trader है, आप उस बैच में बैठे हैं, आपको ये एक सिस्टम एक्सप्लेन किया गया है, तो आपको मार्केट बोला है कि आपको कौन सा मार्केट ट्रेड करना है और आपको ये रूल्स दिए हैं। अब इस रूल्स में एक वेरिएशन है कि अगर लास्ट ट्रेड विनिंग ट्रेड हो, मतलब प्रॉफिटेबल ट्रेड हो, तो अब जो ब्रेकआउट आएगा वो नहीं लेना है, ठीक है। तो लास्ट ट्रेड हो सकता है लॉन्ग वाला हो, हो सकता है शॉर्ट वाला हो, कोई भी डायरेक्शन का ट्रेड, लेकिन अगर वो प्रॉफिटेबल ट्रेड था तो ये नेक्स्ट ब्रेकआउट जो है वो ट्रेड नहीं करना है।
अब वो प्रॉफिटेबल ट्रेड चाहे आपने लिया हो चाहे न लिया हो किसी रीजन से, या इसी रीजन से कि पहले का ट्रेड प्रॉफिटेबल था तो नेक्स्ट ट्रेड नहीं लिया, तो किसी भी रीजन से आपने वो ट्रेड अगर नहीं लिया, लेकिन एज पर रूल्स अगर वो विनिंग ट्रेड है तो आपको ये नेक्स्ट ब्रेकआउट ट्रेड नहीं करना है। ये सिस्टम वन का एक रूल था। क्लियर? अब अगर मान लो इसके बाद प्राइस सडनली ऊपर जाने लगे, आपने वो मिस कर दिया बिकॉज ऑफ दिस रूल, तो अगर वो सिस्टम टू के रूल में आए तो, तो आपको जरूर बाय करना है। तो सिस्टम टू क्या है, वो भी रिलेटिवली काफी सिंपल है। सिस्टम टू है कि अगर प्राइस 55 डे का हाई क्रॉस करे तो बाय करना है, और बाय करने के बाद अगर प्राइस 20 डे के लो के नीचे चला जाए तो एग्जिट कर देना है। अगर प्राइस 55 डे लो के नीचे चला जाए तो शॉर्ट करना है, और अगर 20 डे के हाई के ऊपर जाए शॉर्ट के बाद तो वो शॉर्ट कवर कर लेना है, राइट। ये सिस्टम टू के रूल्स है, सिंपल है। जैसे आप देखिए इस चार्ट में 55 डे का हाई प्राइस ने क्रॉस किया तो बाय करना है, और उसके बाद अगर 20 डे का लो ब्रीच हो जाए या उसके नीचे प्राइस चला जाए तो एग्जिट कर देना है। तो ये भी ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम है, इसमें कोई वेरिएशन नहीं है जैसे सिस्टम वन में था कि लास्ट विनिंग ट्रेड नहीं लेना है, ऐसा कोई वेरिएशन इसमें नहीं है। तो समझ में आया आपको system one and system two? यहाँ पे एंट्री और एग्जिट दोनों क्लियर है, करेक्ट। लेकिन इसके साथ इसमें स्टॉप लॉस भी के भी रूल्स हैं दोनों सिस्टम्स के लिए। तो स्टॉप लॉस में उस टाइम पे वो एटीआर यूज करते थे। अब एटीआर क्या है, ये मैंने पहले किसी एक वीडियो में इस इंडिकेटर को एक्सप्लेन किया है, लेकिन ब्रीफ करता हूं। देखिए ये इमेज, जो रेंज होता है किसी भी कैंडल का वो हाई और लो के बीच का डिफरेंस होता है, राइट। तो जे वेल्स विल्डर ने 1978 में अपनी बुक में एटीआर को एक्सप्लेन किया था, इंट्रोड्यूस किया था। एटीआर मतलब एवरेज ट्रू रेंज। तो वो क्या कहते हैं कि जो रेंज होता है वो हाई और लो के बीच का डिफरेंस होता है किसी भी कैंडल में, लेकिन वो एक्चुअल रेंज नहीं है। गैप अप होता है, गैप डाउन होता है प्राइस में। तो जो एक्चुअल रेंज है, जो ट्रू रेंज है, वो ये है कि अगर आज का हाई और प्रीवियस क्लोज, इसमें कितना डिफरेंस है ये कैलकुलेट कीजिए। आज का लो और प्रीवियस क्लोज उसमें कितना डिफरेंस है वो कैलकुलेट कीजिए, और आज का हाई और लो का डिफरेंस कितना है ये कैलकुलेट कीजिए। ये तीनों में से जो सबसे ज्यादा है वो ट्रू रेंज है, ठीक है। इसमें हम उस सेशन का हाई और लो भी कंसिडर करते हैं और आज का हाई और लो कल के क्लोजिंग प्राइस के साथ भी कंपेयर करके देखते हैं, उसको कंसीडर करते हैं। तो इसका जो हाईएस्ट रेंज है that is the true range. तो इस तरह से हम डेली बार पे रेंज कैलकुलेट कर सकते हैं। अब ये टर्टल सिस्टम में वो लोग 20 डे का एवरेज रेंज, मतलब हर एक दिन का रेंज कैलकुलेट किया, उसका 20 डेज तक का एवरेज, इस 20 डे एवरेज ट्रू रेंज मतलब एटीआर को वो कंसिडर करते थे फॉर द स्टॉप लॉस. तो एटीआर को लेके उन्होंने पोजीशन साइजिंग के भी रूल्स बनाए थे, स्टॉप लॉस के भी बनाए थे और पिरामिडिंग के भी बनाए थे। ये तीनों मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो पोजीशन साइजिंग मतलब आप कितना बाय करोगे। तो जब ब्रेकआउट होता है, जो ब्रेकआउट जो दोनों सिस्टम के रूल्स हमने डिस्कस किए, तो रूल ये था कि जब भी एंट्री होता है ट्रेड में बेस्ड ऑन द सिस्टम, तो एक यूनिट बाय करना है। तो एक यूनिट का कैलकुलेशन इस तरह से था कि आपका जो टोटल अकाउंट का साइज होता है उसका टू परसेंट के ऊपर स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। मतलब आपका जो मैक्सिमम लॉस होगा किसी भी एक ट्रेड में वो टू परसेंट होगा आपके टोटल अकाउंट साइज का, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो मान लो आपका अकाउंट जो है दस लाख रुपए का कैपिटल है, तो टू परसेंट मतलब ट्वेंटी थाउजेंड, तो किसी भी एक ट्रेड में ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर का स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इसी को लेके वो पोजीशन साइजिंग भी कैलकुलेट करते थे। मतलब हमने एंट्री और एग्जिट के रूल्स डिस्कस किए सिस्टम में। तो जब भी एंट्री ट्रिगर होता है आपको एक यूनिट बाय करना है। तो एक यूनिट का मतलब क्या है, तो ये है उसके पोजीशन साइजिंग के रूल्स, एक यूनिट कैलकुलेट करने का रूल। फॉर एग्जांपल आपका अकाउंट का साइज है टेन लाख और एटीआर जो है आपका, मान लो निफ्टी आप ट्रेड कर रहे हो और उसका एटीआर है हंड्रेड पॉइंट्स, तो स्टॉप लॉस हो गया टू हंड्रेड पॉइंट्स, क्योंकि हम टू एटीआर स्टॉप लॉस रखेंगे। अब मैक्सिमम लॉस हमने कितना डिसाइड किया है, two percent of the account size, मतलब कितना हो गया ट्वेंटी थाउजेंड। तो एक यूनिट कितना हो गया, twenty thousand divided by two hundred points. ठीक है, तो कितना हो गया हंड्रेड क्वांटिटी। मतलब आपने एक यूनिट जब बाय करना है तो हंड्रेड क्वांटिटी बाय करना है इस इंस्ट्रूमेंट के, फॉर एग्जांपल निफ्टी। समझ में आ गया। अब अगर आप फ्यूचर्स ट्रेड कर रहे हो तो इस क्वांटिटी को आप लॉट से डिवाइड कर लोगे तो आपको समझ में आया कितने लॉट बाय करने हैं। अगर 25 का लॉट है तो चार लॉट हो गए 100 क्वांटिटी में, 50 का है तो दो लॉट हो गए। तो अगर 75 का लॉट है तो आप एक ही लॉट बाय करोगे, डेसिमल्स इग्नोर कर देने हैं क्योंकि हम फ्रैक्शंस में तो लॉट ले नहीं सकते, करेक्ट। अब स्टॉप लॉस में दूसरा रूल था कि टू एटीआर, टू एटीआर मतलब मान लो आप निफ्टी ट्रेड कर रहे हो और एटीआर हंड्रेड पॉइंट्स है तो टू एटीआर मतलब टू हंड्रेड पॉइंट्स, तो हम टू हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस रखेंगे। तो जब भी अब आप एंट्री करते हो आपके दो रूल है एग्जिट के, करेक्ट। मान लो सिस्टम वन के अकॉर्डिंग आप ट्वेंटी डे हाई पे एंट्री करते हो तो आपके एग्जिट रूल्स दो है। कौन से दो है? एक तो है टेन डे का लो और दूसरा है टू एटीआर। ठीक है, जितने भी एटीआर है उसके डबल। इसमें से जो लोएस्ट है, जो नजदीक है, वो आपका पहला एग्जिट पॉइंट है। ठीक है, और उसके बाद वो जो टू एटीआर है वो तो आपका इनिशियल स्टॉप लॉस रहेगा। उसके बाद जो टेन डे का लो है वो एक बार ऊपर आ जाए, वो अगर एक बार ट्रेल होने लग गए तो नेचुरली वो आपका पहला एग्जिट पॉइंट होगा। तो उसके बाद आप टेन डे लो ही फॉलो करोगे, एक बार ट्रेड फेवर में आ जाए। तो समझ में आ गया, इनिशियल स्टॉप लॉस है टू एटीआर और उसके बाद वो टेन डे लो वाला रूल। सिस्टम टू में 55 डे एंड 20 डे जो हमने डिस्कस किया है, उसके साथ इनिशियली ये टू एटीआर वाला स्टॉप लॉस भी एग्जिट रूल में होगा। अब turtle trading system में वो लोग एक बार ट्रेड फेवर में आने के बाद उस पर और क्वांटिटी ऐड करते थे, उसको कहते हैं पिरामिडिंग, मतलब एडिंग टू द विनर्स। मतलब एक बार आपके ट्रेड फेवर में आ जाए तो आप उसमें और क्वांटिटी ऐड करोगे। तो उसके लिए रूल क्या था, जैसे वन यूनिट आपने ब्रेकआउट पे एंटर किया, सेकंड यूनिट आप ऐड करोगे जब पॉइंट फिफ्टी परसेंट का एटीआर आपके फेवर में आ जाए। मतलब अगर मान लो आप निफ्टी ट्रेड कर रहे हो, ब्रेकआउट आया, हंड्रेड पॉइंट का उसका एटीआर था, तो हाफ मतलब फिफ्टी परसेंट एटीआर कितना हुआ, फिफ्टी पॉइंट्स। तो आप फिफ्टी पॉइंट्स में और एक यूनिट ऐड करोगे। एक यूनिट का कैलकुलेशन हमने डिस्कस किया है, राइट। तो आप एक यूनिट और ऐड करोगे और फिफ्टी पॉइंट्स मूव फेवर में आया और एक यूनिट ऐड करोगे, ठीक है। तो एवरी टाइम जब आप यूनिट ऐड करते हो तो फिर से आप स्टॉप लॉस कैलकुलेट करोगे बेस्ड ऑन टू एटीआर, ठीक है। और टोटल क्वांटिटी का एटीआर आप अपने रिसेंट एंट्री जो होगा वहाँ से कैलकुलेट करके टोटल स्टॉप लॉस वहाँ रख दोगे, करेक्ट। तो मान लो आपने टेन थाउजेंड वन हंड्रेड में एंट्री किया और आपका नेक्स्ट एंट्री टेन थाउजेंड वन फिफ्टी पे था, तो आपने वहाँ पे सेकंड यूनिट ऐड किया, फिर टेन थाउजेंड टू हंड्रेड में थर्ड यूनिट ऐड किया, फिर टेन थाउजेंड टू फिफ्टी में फोर्थ यूनिट ऐड किया। तो टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड में आप टोटल फोर यूनिट्स का स्टॉप लॉस रखोगे। तो आपका जो रिसेंट एंट्री होता है वहाँ से आप स्टॉप लॉस कैलकुलेट करके उसको फॉलो करोगे। और ऑफकोर्स उसके साथ आपका ten day low for system one और twenty day low for system two rules भी है एग्जिट के लिए। और उसके बाद एक बार जब मूव आगे चलने लगे तो आपके पास टेन डे लो या ट्वेंटी डे लो जो सिस्टम वन और टू के रूल्स है वो एग्जिट रूल्स है जो फॉलो करने, तो वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है। तो जब तक मूव चलते रहेगा हम उस मूव को ट्रेल करते रहेंगे यूजिंग these rules, और जब प्राइस उसके नीचे चला जाए तो एग्जिट करेंगे। तो हम मार्केट को ना प्रिडिक्ट कर रहे हैं ना आ, हमें पता है कि मार्केट कहाँ जाएगा, हम सिर्फ सिस्टम को ये ट्रेड कर रहे हैं। तो जब भी उस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेंड आएगा, एक अच्छा सिग्निफिकेंट ट्रेंड आएगा, तो हम मैक्सिमम क्वांटिटी के साथ उसको ट्रेड करेंगे, उसको राइड करेंगे, स्टॉप लॉस जो है उसको ट्रेल करते जाएँगे, और जब प्राइस वो स्टॉप लॉस क्राइटेरिया के नीचे चला जाएगा तो हम एग्जिट करेंगे, राइट। सो ये इस सिस्टम के प्रिंसिपल्स हैं।
अब वहाँ पे जो टोटल यूनिट्स के भी रूल्स थे, जैसे एक एग्जांपल है फोर यूनिट्स टोटल किसी एक मार्केट में, तो वो काफ़ी वहाँ पे रूल्स थे, जैसे को रिलेटेड मार्केट्स के लिए रूल, नॉन को रिलेटेड मार्केट्स के, कौन सा ट्रेडर कितने मार्केट्स ट्रेड कर रहा है, सिंगल मार्केट है, वॉलेटिलिटी कैसा है। तो एज पर ऑल दिस हर एक ट्रेडर के पास रूल्स थे, हर एक जन डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो ट्रेड करता था। और कुछ और रूल्स भी थे, जैसे ड्रॉडाउन में आने के बाद पोजीशन साइज कट करना है, एक बार अगर टोटल अकाउंट में ड्रॉडाउन आने लगे तो। तो ये ऐसे काफ़ी चीज़ें हैं और, और काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है पूरी एक्सपेरिमेंट की, उसके बाद उन ट्रेडर्स का जर्नी कैसा रहा एटसेट्रा। तो उसके लिए ये दो इंटरेस्टिंग बुक्स है जो आप रेफर कर सकते हो। एक है the complete turtle trader by Michael Covel और way of the turtle by Curtis Faith. हमने ये जो दो सिस्टम डिसाइड किया, हर turtle trader के पास ऑप्शन था कि वो कितना अलोकेशन कौन से सिस्टम में दे, या पर्टिकुलरली कोई और सिस्टम ही आ, आ, में ज़्यादा अलोकेशन करे या एक ही सिस्टम ट्रेड करे। तो इस तरह से उनके पास वो ऑप्शन है और हर एक ने अपने प्रेफरेंस के हिसाब से आई थिंक अलोकेशन डिसाइड किया था। तो समझ में आया आपको सिस्टम? तो सिस्टम पूरा ऑब्जेक्टिव है, हर ट्रेडर को पता था कि उसको कितना ट्रेड करना है, कहाँ एंट्री रखना है, कहाँ एग्जिट रखना है, कहाँ स्टॉप लॉस रखना है, राइट? अब आ, आप सोचिए, जो हालांकि रूल्स काफ़ी सिंपल लग रहे हैं आज, लेकिन उस टाइम के हिसाब से ये काफ़ी जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी एडवांस थे। पहले तो पूरे सिस्टम बेस्ड चीज़ें, फिर volatility based stop loss, volatility based position sizing, इस टाइप की चीज़ें। तो और उस टाइम कंप्यूटर्स नहीं होते थे कि रेडीली ये सब अवेलेबल हो जाए, वो सब कैलकुलेट करके करते थे। तो काफ़ी एडवांस्ड था उस टाइम के हिसाब से, और उन टर्टल्स ने काफ़ी सिग्निफिकेंट अकाउंट साइज मैनेज किया है इन रूल्स के साथ। वो लोग अच्छा खासे पोजीशंस में ट्रेड करते थे। और आई थिंक परफॉर्मेंस जो था वो सारे turtle traders का, जो आ, उनके मेंटर्स जो जज करते थे, वो बेस्ड ऑन डिसिप्लिन करते थे कि उन्होंने कौन सा ट्रेड लिया, कौन सा नहीं लिया, कितना उन्होंने सिखाए गए रूल्स को स्टिक किया, उन चीज़ों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस था। उसमें से कुछ ट्रेडर्स जो turtle traders है वो काफ़ी सक्सेसफुल मनी मैनेजर्स और ट्रेडर्स रहे उसके बाद। सबका स्टोरी सेम नहीं होता है, trading हमेशा एक इंडिविजुअल जर्नी होता है, अपना अपना प्रेफरेंस होता है। लेकिन एक तरह से ये कह सकते हैं कि डेनिस ने ये प्रूव किया कि हाँ, ट्रेडर्स को सिखाया जा सकता है, उनको कुछ चीज़ों का इंपॉर्टेंस समझाया जा सकता है और वो अपने हिसाब से अपना फिर करियर एक बिल्ड कर सकते हैं इस बिजनेस में।
मेरा हमेशा ये मानना है कि रूल्स के साथ ज़रूर एक्सपेरिमेंट होना चाहिए। चीज़ें ट्राई कीजिए आप अलग अलग सिस्टम के रूल्स ट्राई कीजिए और और अपने हिसाब से उसको डिज़ाइन कीजिए। तो आपको ट्रेड करने में जो कन्विक्शन डेवलप होना चाहिए उसके लिए आसानी होगी। हमने TradePoint में एक स्कैनर डेवलप किया है, जैसे जैसे आप रिसर्च सेक्शन में जाओगे तो स्मार्ट स्कैनर में turtle trading मेथड का स्कैनर है। यहाँ पे आप कोई भी ग्रुप सिलेक्ट कर सकते हैं और आप देखिए ये सिस्टम वन है जिसमें ट्वेंटी डे ब्रेकआउट रूल है, सिस्टम टू है जिसमें फिफ्टी फाइव डे है, आप इसको चेंज कर सकते हैं। जो एटीआर पीरियड है वो ट्वेंटी डे है, आप इसको भी चेंज कर सकते हैं, इसके साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। जो एटीआर का स्टॉप लॉस है वो आप टू कीजिए, वन कीजिए, वन पॉइंट फाइव कीजिए, यू कैन फॉलो दैट. और अगर आपको क्वांटिटी के लिए भी गाइडेंस uh, चाहिए तो आप यहाँ पे अपना एक कैपिटल डाल सकते हैं एंड जस्ट स्कैन इट. जो तो इसमें वो स्टॉक्स आ जाएंगे जो सिस्टम वन या टू के ब्रेकआउट्स फॉलो कर रहे हैं, उसमें इनिशियल स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए बेस्ड ऑन एटीआर रूल्स और क्वांटिटी क्या होना चाहिए, ये सारा चीज़ वो आपको यहाँ पे शो करेगा। आप इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं या किसी ग्रुप में इस रिजल्ट को सेव कर सकते हैं और उसमें कोई और सिस्टम भी रन कर सकते हैं। मैंने turtle trading rules को पॉइंट एंड फिगर पे भी इंप्लीमेंट किया है, अपने बुक में भी इसको एक्सप्लेन किया है। मुझे लगता है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। अ, अगर आप पॉइंट एंड फिगर के बारे में जानते हैं तो आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं और अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो हमारे Insight सेक्शन में इसको एक्सप्लेन किया है मैंने, तो आप वहाँ पर उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो आपको सिस्टम समझ में आया, ये सब चीज़ें समझ में आ गई कि turtle trading system क्या था। अब इंपॉर्टेंट चीज़, क्या टेक अवे होना चाहिए इस चीज़ का, राइट? क्या आपको कोई एक नया सिस्टम आज सीखने मिला जिसको आप जाके फॉलो करोगे? क्या इस तरह से ये होगा? आप खुद सोचिए, ऐसे नहीं होता है। कोई भी सिस्टम जब आप सीखते हो कहीं भी, वो नॉलेज या सिस्टम आप सीख सकते हो, बहुत सारे सिस्टम है, वो रूल्स या पैरामीटर्स में कोई बहुत खास मैजिक नहीं होता है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि प्रिंसिपल पे आप फोकस कीजिए, इस चीज़ के क्या मेजर टेक अवेज थे, ठीक है। तो मुझे ये जो आर्ग्यूमेंट्स है मैं बहुत बार पढ़ता हूँ, या ऐसे भी आर्ग्यूमेंट्स है, क्या ये सिस्टम अब चलते हैं, क्या वो सिस्टम अब अप्लीकेबल है। तो जो लोग पैरामीटर्स पे फोकस करते हैं ना, वो इस टाइप के डिस्कशन करते हैं।
हमें ये चीज समझना है कि पहली बात तो वो सिस्टम क्या था, वो ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम था। ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम में जब भी ट्रेंड आएगा तब पैसा बनेगा और बाकी जो मार्केट में विप्सो आएगा, मतलब जब साइडवेज मार्केट होगा, जब ट्रेंड नहीं होगा तो आपका एंट्री एग्जिट होगा, उस टाइम पे आपको ड्रॉ डाउन आएगा आपके सिस्टम में। ये बॉटम लाइन है, ठीक है। रूल्स चेंज हो सकते हैं, कोई भी ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम ले लो, मोर और लेस यही फैक्ट रहने वाला है आपका। तो प्रिंसिपल्स क्या है, मेजर टेक अवे क्या है, तो देखिए वो सिस्टम क्या था। पहली बात तो वो ऑब्जेक्टिव सिस्टम था, आपने देखा हर चीज का रूल था, ठीक है, रूल बेस्ड था, तो इसीलिए तो सिखाया जा सका, इसीलिए तो उन लोगों ने उसको सीखा, अडॉप्ट किया और एग्जीक्यूट किया बेसिकली, करेक्ट। हर एक ट्रेडर उसमें से रियल अकाउंट ट्रेड करने लगा बिकॉज पूरा का पूरा सिस्टम ऑब्जेक्टिव था, रूल बेस्ड था। ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम था, एक रेंज ब्रेकआउट वाला सिस्टम था, ये उसका टाइप है, ठीक है। वो लोग पिरामिडिंग करते थे, जब एक बार मूव फेवर में आ जाए तो उसमें और पोजीशंस ऐड करते थे। ये कहना आसान है, इसको एग्जीक्यूट करना बहुत डिफिकल्ट है, ये इतना आसान नहीं है। इसके लिए कन्विक्शन चाहिए होता है। turtle traders के पास मैंडेट था तो उन्होंने किया, उसमें से भी कुछ लोग पूरी तरह से उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पाए। तो ये चीज़ पूरी तरह आसान नहीं होती है, बट ये इस सिस्टम का इंपॉर्टेंट रूल था। Entry, exit, position sizing, stop loss, हर एक चीज का क्लियर रूल था, करेक्ट। तो ये आपका टेक अवे हो सकता है इस पूरे डिस्कशन का। पैरामीटर कोई भी हो सकता है, टेन डे करो, फिफ्टी डे करो, मूविंग एवरेज करो और इंडिकेटर्स यूज करो, ये तो बहुत सारी चीजें पॉसिबिलिटी है, लेकिन अपने सिस्टम को अगर आप इस तरह से ऑब्जेक्टिव करो तो उसको ट्रेड किया जा सकता है। रिचर्ड डेनिस जो थे वो इंस्पायर्ड थे, इन्फ्लुएंस थे रिचर्ड डॉन्शन से, जो डॉन्शन चैनल इंडिकेटर है, उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, काफी इंटरेस्टिंग चीजें हैं उसमें भी बात करने की, तो I talk about that as well. और एक चीज बात आप समझिए, कोई भी ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम होगा उसका low to moderate hit ratio होगा, मतलब नॉर्मली हिट रेशियो जो है बहुत ज्यादा नहीं होगा, लेकिन रिस्क रिवार्ड रेशियो ज्यादा होगा। मतलब तो जब आप लूज करते हो तो कम लूज करते हो, जब प्रॉफिट करते हो तो अच्छा प्रॉफिट करते हो। तो इसकी वजह से आपके सिस्टम में टोटल मान लो आप दस ट्रेड लोगे तो आपके दो या तीन बहुत बड़े विनर्स होंगे, जिसकी वजह से आपका ओवरऑल पैसा बनेगा। अब आपको ये नहीं पता है कि कौन से दो तीन होंगे, तो आपको एग्जीक्यूट तो सब ट्रेड्स करने पड़ेंगे, सिस्टम तो पूरा फॉलो करना पड़ेगा।
मुझे लगता है यही चीज़ फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट में भी होता है। आप किसी भी इन्वेस्टर्स के पोर्टफोलियो स्टडी करो, आपको लगेगा कि लॉन्ग टर्म में यही चीज़ होता है। वो लोग काफ़ी स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं ओवर अ टाइम, सारे के सारे उनके विनर्स थोड़ी होते हैं। कुछ स्टॉक्स जो है वो चलते हैं लेकिन वो बहुत अच्छे विनर्स होते हैं, वो उनमें बने रहते हैं, तो उनका जो रिस्क रिवार्ड है वो बहुत सिग्निफिकेंट होता है। तो इसकी वजह से उनका ओवरऑल पोर्टफोलियो प्रॉफिट में होता है। बहुत बार क्या होता है कि हम इसको कॉपी करने जाते हैं, हम उन्हीं इन्वेस्टर्स के शेयर्स को बाय करने का कोशिश करते हैं और उनके जो लूजिंग स्टॉक्स है उसमें हम बने रहते हैं, उनके जो विनिंग स्टॉक्स है उसमें से हम कभी जल्दी निकल जाते हैं, तो हमारा तो मैथमेटिक्स उनसे उल्टा हो जाएगा, करेक्ट? तो ये सारी चीज़ें समझने की ज़रूरत है। और एक बात, ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम, जब ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम आप करते हो, आपके फेवरेबल फेजेस होते हैं ट्रेंडिंग फेजेस, चाहे अप या डाउन, और अनफेवरेबल फेज होते हैं जब मार्केट साइडवेज में हो। जब इन्वेस्टमेंट हम over a period of time करते हैं तो आपका फेवरेबल फेज है अप ट्रेंड और बाकी टाइम पे आपका पैसा नहीं बनेगा। तो ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि पॉजिटिव और नेगेटिव फेजेस क्या है किसी भी चीज़ को जब आप ट्रेड करते हो। तो ये जो स्टोरी और एक्सपेरिमेंट है turtle trading का, आई थिंक एक बहुत ही यूनिक काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट है in history of this business, और इम्पॉर्टेंट है इसको जानना, इन चीज़ों के बारे में जानना। तो इसके लिए मैंने अटेम्प्ट किया इस वीडियो का। रिचर्ड डेनिस और विलियम एखार्ड ये दोनों ही ब्रिलियंट ट्रेडर्स थे और अपने समय से काफ़ी आगे थे सोच में। ये कोट है रिचर्ड डेनिस का जो मुझे लगता है कि सब कुछ कह देता है trading के बारे में। उन्होंने कहा था कि I would always say that मैं अपने सारे रूल न्यूज़पेपर में अगर दे भी दूं trading system के, तो भी लोग इसको फॉलो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो की थिंग है trading में वो होता है कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन, ना कि सिस्टम्स एंड स्ट्रेटेजी। तो सीखते हैं इन एक्सपीरियंस्ड और सक्सेसफुल ट्रेडर्स के बारे में, और ना सिर्फ रिचर्ड डेनिस, हर सक्सेसफुल ट्रेडर आपको यही कहता हुआ मिलेगा कि जो की थिंग है वो है कंसिस्टेंसी, डिसिप्लिन, कन्विक्शन। तो इस वीडियो का आप मेजर टेक अवे ये ले सकते हैं कि इन चीज़ों पे ध्यान देते हैं, इन चीज़ों को सीखने की कोशिश करते हैं, कन्विक्शन को डेवलप करने की कोशिश करते हैं। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Take care, thank you for watching this.